भगवान की पूजा के लिए सुबा सुबा का समय सर्वस्रेष्ट माना गया है। वैसे तो दिन में कभी भी सच्चे मन से आराधना की जा सकती है। लेकिन ब्रहमूरत में पूजा आराधना करने का विशेश महत्व है। उजयन के जोतीशा चारे पंडित मनी शर्मा के अनुसार भक्ती के लिए सुबा का समय सबसे अच्छा होता है। क्योंकि इस समय हमारा मन शांत रहता है। निंद से जगने के बाद ठकान नहीं रहती है और पूजा अच्छे से हो पाती है। सुबा जल्दी पूजा करने के लिए जल्दी जगना पड़ता है। समय सबसार नहीं होते है। भगवान के भक्ती के लिए जरूरी है कि मन एकाग्रता रहे। ताकि पूरा ध्यान पूजा में लगाया जा सके। सुबा के बाद दिन में किसी और समय में हम कई काम करते हैं। जिसे से मन में बहुत सी बाते चलती रहती है। मन पूरी तरह एकाग्र नहीं हो पाता है, दिन में अशांत मन और बुरे विचारों की वज़ा से ठीक से पूजा नहीं कर पाते हैं, यही कारण है कि ब्रह्मूरत को पूजा और शुवकार्यों के लिए सर्वस्रेष्ट माना गया है, जब पूजा शांत मन से धैरे के साथ की जाती है, तो भगवान भक्ति की सभी इक्षाएं पूरी करते हैं, सुवस्वा ध्यान करने से मानसिक तनाव भी दूर होता है, साथ ही मंतरों के जाब करने से बुद्धी तेज होती है.